Hello guys, मैं हूं N I B M S का स्टूडेंट एंड आपके अपने यूट्यूब चैनल medicoadda पर आपका स्वागत है गाइस। तो गाइस इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं Rajasthan Ayush Counseling दो हज़ार बीस के सेकंड राउंड के registration process के बारे में। ओके गाइस, तो राजस्थान के सेकंड राउंड के registration process start हो चुके हैं। तो आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है एंड कौन कौन से जो कैंडिडेट है उनको सेकंड राउंड में रजिस्ट्रेशन करने की रिक्वायर्ड है। ओके गाइस, एंड आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम पे जो है कौन कौन सी सावधानी आपको रखनी है और क्या जो प्राइवेट कॉलेज है वो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करेगी या फिर नहीं करेगी, या फिर पूरी काउंसलिंग में जो है यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज जो है वो बाहर रहेगी, तो इसके बारे में भी जो है इस video में डिस्कस करेंगे गाइस। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को एंड तक जरूर से देखें। ओके गाइस, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर किए, वीडियो को एंड तक जरूर बने रहे। हेलो गाइस, तो गाइस इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं Rajasthan Ayush Counseling के सेकंड राउंड के registration process के बारे में एंड जो प्राइवेट कॉलेज है वो क्या यहाँ पर पार्टिसिपेट करेगी या फिर नहीं करेगी, एंड जो आयुष मिनिस्ट्री ने जो नीट दो हज़ार बीस का जो क्वालिफिकेशन मार्क्स क्राइटेरिया है उसको रिड्यूस किया है, तो क्या वो भी Rajasthan Ayush Counseling के सेकंड राउंड में लागू होगा या फिर नहीं होगा, तो इन सब के बारे में जो है इस video में डिस्कस करेंगे। तो गाइस इसलिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं सेकंड राउंड के registration process के बारे में कि किस किस कैंडिडेट को यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है। तो गाइस ये इनका ऑफिशियल शेड्यूल है second round and mop up round का। यहाँ पर हम केवल जो है सेकंड राउंड के बारे में डिस्कस करेंगे। तो गाइस आपके सेकंड राउंड की जो registration process है वो आज से स्टार्ट हो चुकी है, यानी कि तेईस एक दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट है एक फरवरी। ओके गाइस, तो इसके बीच में आपको जो है रजिस्ट्रेशन करने, यदि आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो। और जिस कैंडिडेट ने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं वो कैंडिडेट यहाँ पर सेकंड राउंड में उनको रजिस्ट्रेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही उनको कोई रजिस्ट्रेशन फीस देनी है, ना ही यहाँ पर जो है उनको कोई काउंसलिंग फीस देनी है। ओके गाइस, यहाँ पर जो कैंडिडेट जिन्होंने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया और वो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो उनको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत है। तो आपको रजिस्ट्रेशन करना है तेईस जनवरी से एक फरवरी के बीच में। उसके बाद में इसकी जो सेकंड राउंड की सीट मैट्रिक्स है वो रिलीज़ कर दी जाएगी चार फरवरी को, और प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है वो छः फरवरी को रिलीज़ कर दी जाएगी। एंड जो सेकेंड राउंड की चॉइस फिलिंग है वो आपको सात फरवरी से दस फरवरी के बीच में करनी है। और जो कैंडिडेट यहाँ पर प्रेस रजिस्ट्रेशन करेंगे उनको यहाँ पर पच्चीस हज़ार जो है काउंसलिंग फ़ीस देनी है, जो कि रिफंडेबल है। और जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे तो उस टाइम पे आपको जो है बैंक अकाउंट डिटेल मांगी जाएगी। उसी बैंक अकाउंट में यदि आपको कोई सीट अलॉट नहीं होती है तो आपको जो है ये फीस जो है वापस रिफंड हो जाएगी। यदि आपको सीट अलॉट हो जाती है और आपने जो है कॉलेज ज्वाइन नहीं किया तो ये सीट ये जो फीस है वो रिफंड नहीं होगी। ओके एंड सेकेंड राउंड का जो रिजल्ट पब्लिश होगा वो तेरह फरवरी को होगा। एंड आपकी जो रिपोर्टिंग रिपोर्टिंग आपको कॉलेज में जाके रिपोर्टिंग करवानी है वो पंद्रह फरवरी से अट्ठारह फरवरी के बीच में जाके करवानी है। एंड आपके जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उनकी आपके पास जो है ना टू सेट होने चाहिए फोटोकॉपीज़ के। ओके गाइस, और सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए। तो गाइस जब भी आपको कॉलेज अलॉट हो जाए तो उससे पहले आप जब रिपोर्टिंग करवाने जाओ तो उससे पहले जो है अपने जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उसकी टू सेट टू सेट रखना फोटोकॉपीज़ के। ओके गाइस, और सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। तो आपको अगर जो डॉक्यूमेंट है उनसे लेकर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं एंड जो है हमारे साथ भी आप जुड़ सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे रखा है। ओके गाइस, तो ये था सेकेंड राउंड का पूरा शेड्यूल जो मैंने आपके मैंने आपको बताया, तो कब रजिस्ट्रेशन है और कब जो है इसका रजिस्ट्रेशन जो रिजल्ट है वो पब्लिश होगा। अब बात करते हैं हम कि सेकेंड राउंड में क्या जो प्राइवेट कॉलेज है वो पार्टिसिपेट करेगी या फिर नहीं करेगी। देखो गाइस, अभी तक जो है इन्होंने जो लिस्ट है कॉलेज की कि कौन कौन सी कॉलेज पार्टिसिपेट कर रही है, अभी तक जो है इन्होंने लिस्ट जारी नहीं की है। तो अभी तक तो ऐसा ही लग रहा है कि जो सेकंड राउंड है उसमें प्राइवेट कॉलेज जो है वो पार्टिसिपेट नहीं करेगी। लेकिन गाइस ये कंफर्म है कि अगर या तो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करेगी या फिर जो है मोपो राउंड में तो जो है कंफर्म पार्टिसिपेट करेगी। गाइस ऐसा नहीं हो सकता कि जो प्राइवेट सारी प्राइवेट कॉलेज है उनका जो है ये पूरा का पूरा जो साल है वो बर्बाद कर दिया जाए, ऐसा नहीं करेगी। गाइस हर साल ऐसा होता है कि सी सी एम जो है जितनी भी प्राइवेट कॉलेज है इन कॉलेज में जाके इनका स्टेटस चेक करती है कि ये कॉलेज अपने को मेंटेन कर पा रही है या फिर नहीं कर पा रही, इनमें फैकल्टी फैकल्टी है या फिर नहीं है। तो इसके लिए क्योंकि अभी जो लॉकडाउन लगा था उसकी वजह से जो प्राइवेट कॉलेज है वो अपने आप को मेंटेन नहीं कर पाई, इसलिए इनको जो है फर्स्ट राउंड में यहाँ पर जो है मान्यता नहीं मिली। लेकिन इनको सेकंड राउंड या मॉपअप राउंड में जो है कंफर्म मान्यता मिल जाएगी। तो आप भी अगर प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने से चिंतित हो तो गाइस आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मॉपअप राउंड तक जो है इनको मान्यता मिल जाएगी। ओके गाइस, और यदि आपको फिर भी कोई भी डाउट है इससे रिलेटेड तो आप जो है मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं एंड हमारे साथ आप जुड़ सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे रखा है। एंड गाइस अब बात करते हैं कि जो आयुष मिनिस्ट्री है उस उन्होंने जो रिवाइज्ड क्वालिफिकेशन मार्क्स जो है उनको रिवाइज उनको रिड्यूस किया था, उन्होंने जो है नोटिस भी रिलीज़ किया कर दिया था। तो गाइस ये जो है रास्ता लागू होगा या फिर नहीं होगा, तो इसके बारे में भी जो है हम डिस्कस करते हैं। तो गाइस यहाँ से आप देख सकते हो तेईस एक दो हज़ार इक्कीस का ये नोटिस है जो यहाँ पर इन्होंने डाल रखा है कि revise qualification criteria for AYUSH NEET U G courses ओके गाइस, तो यहाँ पर जो है इन्होंने यहाँ पर नोटिस भी रिलीज़ कर दिया है कि जो दो हज़ार बीस में जो जो काउंसलिंग हो रही है अभी Rajasthan Ayush काउंसलिंग की, उसमें जो है यहाँ पर ये लागू हो जाएगा। यहाँ पर इन्होंने इन्होंने ये जो है नोटिस इन्होंने भी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर डाल दिया। ओके गाइस, तो ये आपके लिए गुड न्यूज़ है कि यदि आप भी नीट अनक्वालिफाइड हो तो आप भी जो है Rajasthan Ayush Counseling दो हज़ार बीस में जो है आप पार्टिसिपेट कर सकते हो सेकंड राउंड में। ओके गाइस, तो ये आपके लिए गुड न्यूज़ है गाइस कि अब आपके भी यदि एक सौ सैंतालीस से कम मार्क्स हैं तो अब आप जो है Rajasthan Ayush काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हो और ये नियम जो है यहाँ पर लागू हो चुका है। ओके गाइस, तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट्स थे जिनके बारे में मैंने आपसे बात की। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा गाइस। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। इन काउंसलिंग से रिगार्डिंग आपको कोई भी डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड मेरे Telegram channel and WhatsApp group पर भी आप जो है ऐड हो सकते हो, वहाँ पर काउंसलिंग से रिगार्डिंग सारे अपडेट जो हैं वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं। ओके गाइस, तो सारे जो लिंक है मैंने इस व्हाट्सएप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से जो है हमारे Telegram channel and WhatsApp group पर आप जो है जुड़ सकते हो एंड मेरी पर्सनल गाइड में आ सकते हो। ओके गाइस, तो आज के वीडियो में यहाँ तक ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।